ओम गंगणपति नमः, ओम सर्वपितृभ्यो नमः, ओम जगदम्बिकाय दुर्गा दिव्यै नमः। मित्रों, पितृपक्ष आने वाला है और पितृपक्ष में हम अपने पितरों को, जो भी दिवंगत आत्माएं हैं परिवार की, छोटी बड़ी जो भी हैं, उन सब के लिए उनके कल्याण हेतु, उनको तृप्त करने हेतु, मुक्ति हेतु, शांति हेतु हम लोग तर्पण विधान करते हैं। लेकिन अधिकतर लोग जो है वो घर पे तर्पण नहीं करते हैं या नहीं करती हैं, क्योंकि उनको बहुत ही कठिन लगता है या किसी ने बता दिया है कि तर्पण नहीं किया जा सकता है और इसको लेकर के फिर जीवन में अनेक प्रकार की समस्याएं आती हैं। तो आप यदि हिंदू हैं तो अपने पितरों के लिए आपको पितृपक्ष में पंद्रह दिन प्रतिदिन तर्पण जरूर करना चाहिए। तो मैं इस वीडियो में आपको साधारण और हिंदी में ही विधि बता रहा हूं, जो कि कोई भी व्यक्ति आराम से बहुत ही सहजता के साथ कर सकता है। सबसे पहले आपको पितृपक्ष में सुबह स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद में वस्त्र धारण करना चाहिए। वस्त्र धारण करते समय ये चीज आपको याद रखनी है कि आपको जो है केवल एक ही वस्त्र नीचे पहनना है और एक गमछा, एक तौलिया आपके पास कॉटन की होना चाहिए। नीचे एक ही वस्त्र का मतलब है आप धोती पहन सकते हैं तो धोती पहन लें, लुंगी पहन लें, नहीं तो कुछ नहीं है तो एक कॉटन का सूती जो है, जो गमछा आता है, तौलिया आती है, उसको लपेट करके आप बैठ जाएं। किसी भी साफ स्वच्छ जगह में या अपने मंदिर में वहां बैठ जाएं, आसनी पे विराजमान हो जाएं जमीन पे। और आपके पास जो सामग्री होना चाहिए वो इस प्रकार है। आपके पास में एक थाली होना चाहिए पीतल, कांसे या तांबे की। आपके पास एक लोटा होना चाहिए बड़ा सा, और एक उसमें एक चम्मच तांबे पीतल की होना चाहिए, आचमनी, आचमनी भी जिसको बोलते हैं, बड़ी सी लोटे के हिसाब से ही। एक छोटी आपके पास लोटी तांबे की होना चाहिए और आचमनी के साथ में दो तीन कटोरी अपने पास रख लीजिएगा। आपके पास में गंगा जल होना चाहिए, आपके पास में जल होना चाहिए, आपके पास में काले तिल, चावल, जौ और कुछ फूल होना चाहिए। तो इसके बाद में ये सब सामग्री अपने पास रख लीजिएगा। इस प्रक्रिया में सबसे पहले हम लोग जो है वो पवित्रीकरण करेंगे। तो बाएं हाथ से दाहिने हाथ में जल लीजिए, अपने चारों ओर छिड़क लीजिए। परमपिता परमेश्वर से, अपने इष्ट देवता से निवेदन करिए कि मुझे और मेरे वातावरण को मैं ये तर्पण विधान करने जा रहा हूं, पवित्र करें। इसके बाद दूसरा आपको अपने आसन को पवित्र करना है। तो बाएं से दाहिने हाथ में जल लीजिएगा, अपने आसन पे जिस पे बैठे हुए उस पर पे, और थोड़ा पृथ्वी पे, जमीन पे जल छोड़ करके माथे पे लगा लीजिएगा और भगवान से प्रार्थना करिए कि मेरे आसन को आप जो है वो पवित्र करें और पृथ्वी देवी को आप प्रणाम कर लीजिए। इसके बाद अपने हाथ धो लीजिएगा और इसके बाद आपको तीन बार आचमन करना है। तो तीन बार बाएं हाथ से दाहिने हाथ में जल लें और तीन बार उसको पी लें, ओम बोल करके, बस और कुछ नहीं बोलना है। इसके बाद आपको शिखाबंधन करना है। तो इस बार दाहिने हाथ से बाएं हाथ पे आप जल ले लें और बीच की जो दो उंगलियां हैं इस प्रकार से रख करके अपने जो शिखा होती है, चोटी होती है, उसको स्पर्श कर लें। इसके बाद आप जो है माथे पर चंदन का या रोली का तिलक जरूर लगा लें और उसके बाद अपने हाथ एक बार से फिर धो लें।
इसके बाद आपको सबसे पहले संकल्प लेना है और संकल्प के लिए आप दाहिने हाथ में थोड़ा जल ले लें, थोड़े चावल ले लें और थोड़ा एक पुष्प ले लें और बस इस प्रकार से आप मन ही मन में संकल्प ले लें, हे परमपिता परमेश्वर, हे मेरे कुल देवता, कुल देवी, और अपने इष्ट का नाम ले लें, जो आपके इष्ट देव यदि कोई हैं तो उनका नाम ले लें। मैं अपना नाम लें, जैसे आपका नाम सुरेश कुमार है तो मैं सुरेश कुमार, अपने गोत्र का नाम ले लें, अपने पिता का नाम ले लें और अपने जन्म स्थान, जहां भी आपका जन्म हुआ है उस स्थान का नाम ले लें। उसके बाद ये बोलें, पितृपक्ष में मैं सभी देव, ऋषि, दिव्य मनुष्य और अपने पितरों के लिए तर्पण विधान करने जा रहा हूं या जा रही हूं। हे प्रभु, मेरे तर्पण स्वीकार हो, सभी पितरों को जो है वो तृप्त हो और हम सब पर उनकी शुभ दृष्टि बनी रहे। और ऐसा बोल करके आप जो है सामग्री को एक खाली कटोरी में छोड़ दीजिए। इसके बाद आप पूर्व दिशा की ओर ही जो अभी बताया गया है वो पूर्व दिशा की ओर मुख करके ही वो प्रक्रिया करें। पूर्व दिशा में ही अपना मुख रखें और सबसे पहले देवों का हम लोग तर्पण करेंगे। तो उसके लिए थोड़े से चावल जो है वो जो लोटा है उस जल में डाल दें। थोड़े से चावल जो है जो ये थाली सामने रखी है उसमें आप चावल छोड़ दें। और ये जो हमारे हाथ का जो आगे का हिस्सा है इसको देव तीर्थ बोलते हैं, यहाँ पे भी थोड़े चावल रख लें। और उसके बाद इसी इस इन उंगलियों के सहारे हम लोग जो है इस तरीके से जल अर्पण करेंगे देवों के लिए। तो कैसे करेंगे और क्या बोलना है वो मैं आपको बता रहा हूं। बोलें, ओम ब्रह्मा विष्णु रुद्र आदि देवता तृप्त हों। ये बोल करके आप इस प्रकार से जल अर्धपात्र पे छोड़ दें। दूसरा जो है फिर बोलेंगे, ओम ऋषि सप्त ऋषि ब्रह्म ऋषि तृप्त हों, और इस प्रकार से जल हम लोग अर्धपात्र में छोड़ देंगे। तीसरा हम लोग बोलेंगे, ओम वेद पुराण गंधर्व यक्ष आदि देवता तृप्त हों, और जल को अर्धपात्र पे छोड़ देंगे। ये देवों के लिए तर्पण हो गया। अब आप सभी सामान को और अपने मुख उत्तर की दिशा की तरफ कर लीजिएगा और उत्तर दिशा में हम जो है दिव्य मनुष्यों का तर्पण करेंगे। और उस आप अपना जो गमछा है उसको कंठी की तरह, माला की तरह अपने गले में डाल लें। उत्तर दिशा में मुख रखें और हाथ के इस भाग से जो कि सबसे छोटी उंगली होती है उसके नीचे का जो हिस्सा है हथेली का, उसको हम लोग मनुष्य तीर्थ बोलते हैं, वहां से हम लोग जल तर्पण करेंगे। जौ जो आपके पास हैं वो जौ अर्घ पात्र में आप छोड़ दें और इस भाग पे इस प्रकार से थोड़ा जौ रख लें और जल में भी थोड़े से जौ छोड़ दें।
और दो बार दिव्य मनुष्यों का तर्पण किया जाता है। क्या बोलना है? ओम सनक सानंदन सनातन कपिल वोढ़ पंचशिख आदि दिव्य मनुष्य तृप्त हों। और आप जल को छोड़ दीजिएगा। ठीक है, एक बार फिर से ओम सनक सानंदन सनातन कपिल वोढ़ पंचशिख आदि दिव्य मनुष्य तृप्त हों। बस ऐसा बोल करके आप जल छोड़ दीजिएगा, ये दिव्य मनुष्यों का तर्पण हो गया। अब हम लोग पितरों का तर्पण करेंगे। <clears throat> तो उसके लिए आपका जो गमछा है, पहले तो आप दक्षिण दिशा की तरफ पूरा सामान उठा करके उत्तर से सीधा 180 डिग्री पीछे दक्षिण दिशा की तरफ घूम जाएं और दक्षिण दिशा में ही मुख करके आपको अपने पितरों का तर्पण करना है। और उसके लिए आप जो है गमछे को अपने दाहिने कंधे पर कर लें और अर्घ पात्र में थोड़ा तिल छोड़ दें। जो जल लोटे में है इस प्रकार उसमें भी काले तिल डाल दें। और जो हमारे हाथ में पितृ तीर्थ होता है, यानी कि अंगूठे के नीचे और, और जो तर्जनी होती है उसके बीच का जो हिस्सा है, इस प्रकार से इसको हम लोग पितृ तीर्थ बोलते हैं और यहाँ से ही हमको जल अर्पण करना है। तो और इसमें हम लोग तीन बार जो है वो तर्पण करेंगे सभी पितरों का। और आपको जो है एक संस्कृत में एक लाइन बोलनी है, वो आप सीख लीजिएगा, लिख लीजिएगा इसको किस प्रकार करना है मैं बता रहा हूं। ओम <clears throat> कव्यवाडनल सोम यम अर्यमा आदि तृप्त हों, ये बोल करके फिर बोलें तेभ्या स्वधा नमः और आप जल छोड़ दें। फिर बोलें तेभ्या स्वधा नमः और जल छोड़ दें। फिर बोलें तेभ्या स्वधा नमः। तो तीन बार आपको पितृ तीर्थ से ये बोल करके जल छोड़ना है। दूसरा हम तर्पण करेंगे, इसी में हम बोलेंगे ओम यम चित्रगुप्त आदि तृप्त हों, ये बोल के फिर बोलें तेभ्या स्वधा नमः, जल छोड़ें पितृ तीर्थ से, तेभ्या स्वधा नमः, पितृ तीर्थ से फिर जल छोड़ें, तेभ्या स्वधा नमः और पितृ तीर्थ से फिर जल अर्पण करें। इसके बाद आप एक पुष्प ले लें, थोड़े से अक्षत ले लें और अपने सभी परिवार के पितरों का, अपने यदि आपके जो भी पितृ इस दुनिया में नहीं रहे हैं, आपकी माँ पिताजी हैं, अगर केवल माताजी गई हैं, केवल पिताजी गए हैं तो पिताजी को आप स्मरण कर लें। <clears throat> आपके दादा दादी हैं, परदादा परदादी हैं, भाई हैं, बहन हैं, पत्नी हैं, कोई अगर मिसकैरेज हुआ है, एबॉर्शन हुए हैं, जो भी दिवंगत आत्माएं हैं और जो आपसे जल की इच्छा करती हैं, वो आपके परिवार के लोग भी हो सकते हैं, जो भी आपके रिश्तेदार भी हो सकते हैं, आपके मित्र भी हो सकते हैं, आपके गुरु भी हो सकते हैं, आपके कर्मचारी भी हो सकते हैं। हो सकता है कोई नौकर हो या आपका मालिक हो, जिससे आपको, जिससे, जिसकी अपेक्षा आपसे हो, तो उसका भी आप स्मरण कर लें और उसके लिए भी आप तर्पण करें। तो सबको आप याद करके आपको बस मन में ये आह्वान करना है कि मैं सभी अपने पितरों का आह्वान करता हूँ, आप लोग कृपया करके पधारें और ये जो जल मैं आपको प्रदान कर रहा हूँ उसको ग्रहण करें। ऐसा बोल करके अर्घ पात्र में पुष्प और अक्षत आप विराजमान कर दें, अर्पित कर दें। अब इसके बाद सबसे पहले पितरों में हमको जो है वो अपने पिता के लिए तर्पण करना है। क्या बोलना है? सबसे पहले बोलना है आपको अपना गोत्र। बोलें अमुक गोत्र, मतलब आपका अगर भरद्वाज गोत्र है तो बोलें भरद्वाज गोत्र, अपने पिता का नाम लें, आपके पिता का नाम सुशील कुमार है तो बोले आप भरद्वाज गोत्र से सुशील कुमार वसुरूप मेरे पिता तृप्त हों। मैं दोबारा से बोल रहा हूं, अपने गोत्र का नाम लीजिए, अपने पिताजी का नाम लीजिए और बोले वसुरूप मेरे पिता तृप्त हों। ये बोलने के बाद आपको तीन बार जो है तर्पण करना है इसी पितृतिथि से। क्या बोलेंगे? तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः। तो तस्मै सुधा नमः बोलना है और आपको पितृतिथि से इस प्रकार से जल अर्पित कर देना है। इसके बाद अपने दादाजी को आप तर्पण करेंगे। क्या बोलना है? अपने गोत्र का नाम लीजिए, अपने दादाजी का नाम लीजिए, अमुक गोत्र अमुक नाम रुद्र रूप मेरे दादा तृप्त हों। फिर तीन बार बोलें तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः। इसके बाद अपने परदादा का करें, गोत्र का नाम लें, परदादा का नाम लें। अगर परदादा का नाम नहीं पता तो केवल जो है वो परदादा बोल दें और बोलें आदित्य रूप मेरे दादा तृप्त हों। और फिर तीन बार जल अर्पित अर्पण करें, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः। तो तस्मै सुधा नमः बोलते हुए आपको तीन बार पितृतिथि से जल अर्पित करना है। तो पिता, दादा, परदादा। इसके बाद अपनी माँ को, तो माँ को, माँ के लिए आपको क्या बोलना है? अपने गोत्र का नाम लें, जो भी आपका गोत्र है। अगर वशिष्ठ गोत्र है तो आप बोलें वशिष्ठ गोत्र अमुक नाम, तो नाम ले लें, वशिष्ठ गोत्र से शांति देवी वसुरूपा, क्या बोलना है? वसुरूपा मेरी माता तृप्त हों। और यहां पे बोलना है आपको तस्यै सुधा नमः, पुरुषों के लिए तस्मई आता है, महिलाओं के लिए तस्सई आता है। तस्यै, ता आधा सा, या में ये की मात्रा, तस्यै स्वधा नमः। तो एक बार फिर से मैं बोल रहा हूं, अमुक गोत्र अमुक नाम, अपने गोत्र का नाम लें, अपनी मां का नाम लें, बोलें वसुरूपा मेरी माता तृप्त हों, और तस्यै सुधा नमः बोलते हुए तीन बार जल छोड़ दें। तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः। इसके बाद अपनी दादी का गोत्र का नाम लें, अपनी दादी का नाम लें और बोलें रुद्र रूपा मेरी दादी तृप्त हों, और तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, ये बोलते हुए आप अर्पण कर दें। आपको बिल्कुल मन एकाग्र हो और ऐसी भावना करें कि बिल्कुल आपका जो आप जल अर्पण कर रहे हैं सीधा आपकी माता जी वहां विराजमान हैं या दादी विराजमान है, वो ग्रहण कर रही हैं। जितने प्रबल आपके भाव होंगे उतना ही आपको जो है ये करने के बाद आपको एहसास हो जाएगा शांति की, और इसका जो भी है भाव से ही है सारा खेल, भाषा से कुछ नहीं है, भाव से है, ठीक है। इसके बाद अपनी परदादी का करें तो अपने गोत्र का नाम लें, परदादी का नाम लें और बोलें आदित्य रूपा मेरी परदादी तृप्त हो, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः। इसके बाद आप जो है अपने ननिहाल, जो आपके नाना नानी है उसके प्रति भी आपका कर्तव्य है। तो सबसे पहले आप नाना को, नाना के लिए बोलें। क्या बोलना है नाना के लिए? उनके गोत्र का नाम लें, नाना का नाम लें और बोलें बसु रूप मेरे नाना तृप्त हों, और फिर बोलें तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः। तीन बार आप तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः बोलते हुए आप पितृतीर्थ से जल अर्पित कर दें। इसके बाद अपने परनाना का करें इसी प्रकार, अमुक गोत्र अमुक नाम रुद्र रूप मेरे परनाना तृप्त हों, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः। इसी प्रकार नाना परनाना के पिताजी, उनको बोलते हैं वृद्ध परनाना, तो बोले अमुक गोत्र अमुक नाम आदित्य रूप मेरे वृद्ध परनाना। अगर आपको गोत्र पता है, परनाना का नाम नहीं पता है तो केवल बोल लें आदित्य रूप मेरे वृद्ध परनाना तृप्त हों, और तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, तस्मै सुधा नमः, यह बोलते हुए आप इसको परना, वृद्ध परनाना को अर्पण करें। इसके बाद अपनी नानी को आप जल अर्पण करें तो गोत्र का नाम लें, नानी का नाम लें, बोलें वसुरूपा मेरी नानी तृप्त हों, और यहाँ पे चूंकि महिला है तो बोलना है तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः। इसके बाद अपनी परनानी को, तो परनानी का गोत्र का नाम लें, परनानी का नाम लें, बोलें रुद्र रूपा मेरी परनानी तृप्त हों, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः। इसके बाद वृद्ध परनानी है ना, उनको गोत्र का नाम लें, उनका नाम लें, नाम नहीं पता है तो कोई बात नहीं, केवल ये बोल दें आदित्य रूपा मेरी परनानी तृप्त हो, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः, तस्यै सुधा नमः। तो इनको सभी रिश्तों को तीन तीन बार हम लोग तर्पण करते हैं। इसके बाद यदि आप चाहें तो जो भी आपके परिवार के लोग हैं, चाचा हैं, मामा हैं, भाई हैं, मित्र हैं, गुरु हैं, कर्मचारी हैं, बेटा है, बेटी है, चचेरी बहन है, किसी को भी आप तर्पण करना चाहें तो अगर पुरुष हैं तो आपको उनके गोत्र का नाम लेना है, उनका नाम लेना है और बोलना है गोत्र का नाम लिया, उनका नाम लिया, फिर बोला वसु रूप तृप्त हों, ठीक है ना। और जो आपके रिश्ते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप अपने चाचा का तर्पण कर रहे हैं तो क्या बोलना है, गोत्र का नाम लिया, सपोज एग्जाम्पल भरद्वाज गोत्र है तो भरद्वाज गोत्र से नाम लें रमेश कुमार, वसुरूप मेरे चाचा तृप्त हों। और एक ही बार आपको इसमें जो है वो अर्पण तर्पण करना है, केवल एक ही बार बोलना है तस्मई सुधा नमः, बस। फिर आपके सपोज कोई भाई हैं तो उनके गोत्र का नाम लें, उनका नाम लें, और सबके लिए वसुरूप बोलना है। इसमें पुरुष हैं तो वसुरूप मेरे भाई तृप्त हों और तस्मई सुधा नमः, ऐसा बोल करके आप तर्पण करते हैं। आपके गुरु को करना चाहें तो गुरु को करते हैं। किसी के गोत्र का नाम नहीं पता है, केवल उनका नाम पता है और रिश्ता पता है, तो उनका नाम लें और बोलें, सपोज किसी का नाम अजय कुमार है तो अजय कुमार मेरे मित्र, मेरे भाई, मेरे मामा, मेरे फूफा जो भी हैं, वसुरूप तृप्त हों और तस्मई सुधा नमः, यह बोलते हुए आप तर्पण करते हैं। एक ही बार करना है। इसके बाद अपनी जो महिला पक्ष में जो रिश्तेदार हैं, आपकी बहन है, पत्नी है, है ना, सासू माँ है, कोई भी है, उनको आप जब भी आप तर्पण करेंगे तो उनके गोत्र का नाम ले लें, उनका नाम ले लें और बोलें वसुरूपा, और अपने रिश्ते का नाम ले लें। मान लीजिए आपके सासू माँ हैं तो उनके गोत्र का नाम लिया, उनका नाम लिया, वसुरूपा मेरी सासू माँ तृप्त हों, और क्या बोलना है, तस्यै सुधा नमः, यह बोलते हुए आपको पितृ तीर्थ से ही जल अर्पित कर देना है। अब आप सबका नहीं कर सकते हैं, समय कम है, तो आप खाली एक बार बोल दें, मेरे सभी परिवारजन, ननिहाल के पितृ, भाई बंधु, मित्र गुरु, कर्मचारी तृप्त हों, और फिर ये बोलें तेभ्या सुधा नमः, और एक साथ ही पितृतीर्थ से आप जल छोड़ के तर्पण कर दें।
तो इस प्रकार से आपके परिवार के लोगों का तर्पण हो गया। अब आपको ये जो भी लोग छूट गए हैं उनके लिए आपको तर्पण करना है। तो आप जल लें और इस प्रकार से बोलें, काले तिल थोड़ा सा रख लें अग्रभाग में। नरक आदि यातनाओं से पीड़ित अपुत्र जिनकी क्रिया नहीं हुई, ज्ञात अज्ञात पितर तृप्त हों, और बोलें तेभ्या सुधा नमः। तर्पण करें एक बार, फिर बोलें तेभ्या सुधा नमः, जल लेकर के फिर छोड़ दें, फिर बोलें तेभ्या सुधा नमः और जल छोड़ दें, तीन बार। इसके बाद जो आपने गमछा पहना हुआ है उस गमछे को आप हाथ में इस प्रकार से उसके कोना एक ले लें, उसमें थोड़े से काले तिल और थोड़ा सा जल डाल करके उसको भींग लें, भिंगा लें, उसको गीला कर लें। और आपको इसको निचेड़ निचोड़ते हुए बोलना है, क्योंकि मिसकैरेज हो जाता है, अबॉर्शन हो जाता है, छोटे बच्चे जिनकी डेथ हो जाती है उनके लिए कुछ नहीं होता, या ज्ञात अज्ञात पता नहीं कहाँ कहाँ किस ब्रह्मांड में कौन से आपके पितृ हों, उन सब के लिए क्रिया की जाती है। तो क्या बोलना होता है? बस बोलना, बोलते हुए इसको निचोड़ना है आपको। उसी अर्घ पात्र में आप ये छोड़ दें या जमीन पे आप निचोड़ना, इसको जो जमीन है खाली उस पर आप निचोड़ दें। तो बोलना यह है, मेरे कुल से जुड़े, मुझसे जुड़े सभी पितृ जिनका संस्कार नहीं हुआ है उन्हें यह जल प्राप्त हो। बस ऐसे करके और वो तृप्त हों, ऐसा बोल करके आपको अपने गमछे को निचोड़ देना है। तो आपका यहाँ पर जो है वो पितरों का तर्पण समाप्त हो गया। अपने हाथों को धो लें। अब आप पूर्वी की तरफ मुख कर लें और एक जो खाली कटोरी और रखें और उसमें तीन बार ये जो साफ जल लेकर के, या तो आप बहुत अच्छा होगा कि घर के बाहर चले जाएं और किसी भी गमले में जा कर के भगवान सूर्य को या किसी पात्र में लेकर के भगवान सूर्य को आप ओम सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः बोल करके तीन बार जल अर्पित कर दें, ठीक है। और या फिर वहीं बैठ करके आप किसी खाली पात्र में साफ जल लेकर के हाथ धो करके तीन बार जल पी करके ओम बोल करके पवित्र हो जाएं, हाथ धो लें। उसके बाद आप जो है जल में थोड़ी सी रोली डाल लें और तीन बार ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, ऐसा पूर्व दिशा की ओर मुख करके आप भगवान सूर्य को अर्घ अर्पित कर दें और भगवान विष्णु से और अपने कुल देवी देवता से आप ये प्रार्थना करें कि मेरे सभी पितृ तृप्त हों। हे प्रभु, हे ईश्वर, हे कुलदेव, जो है कोई भी प्रकार का अगर पितृदोष हो हमारे जीवन में तो वो शांत हो और सभी पितृ जो है, सभी देव, सभी मनुष्य जिनको मैंने आज तर्पण किया है उन सबका आशीर्वाद प्राप्त हो। और यदि मुझे से इस क्रिया में, विधान में कुछ गलती हो गई हो तो हे प्रभु, मैं अज्ञानी हूँ, अनाड़ी हूँ, जैसा हूँ आपका हूँ, मुझे क्षमा करें और मेरी इस विधि को, विधान को आप सफल करें। और बोलें ओम विष्णुवे नमः, ओम विष्णुवे नमः, ओम विष्णुवे नमः। तो इस प्रकार से बहुत ही साधारण तरीके से आप हिंदी में बोलते हुए खाली तीन ही चीज़, तीन मैंने संस्कृत में जो है वो प्रयोग किया है। एक तस्मयी सुधा नमः, एक तस्यै सुधा नमः, एक तेभ्या सुधा नमः। बस आपको साधारण तरीके से आप चाहें तो एक बीस पंद्रह बीस मिनट में रोज आप तर्पण कर सकते हैं। जिन लोगों के पास इतना भी समय नहीं है उनके लिए एक अगला वीडियो बना रहा हूं, सिर्फ एक डेढ़ मिनट में वो तर्पण कर सकते हैं। तो जो बिल्कुल ही कुछ नहीं करना चाहते, ऑफिस जाना है, इतना भी समय नहीं है, वो एक डेढ़ मिनट में करें। लेकिन मेरी अगर वीडियो आप तक पहुंच रहा है तो मैं सिर्फ ये बता रहा हूं आपको, आपके पितृ यदि तृप्त नहीं हैं, आप कोई भी अनुष्ठान करा लें, पूजा करा लें, कुछ भी कर लें, कुछ भी सफल होने वाला नहीं है। कितने बड़े आप भक्त बन जाएं, चौबीस घंटे आप रमते रहें कोई भी मंत्र जाप, क्योंकि पितृ आपके घर का जो है वो मेन स्विच बोर्ड है। वहां पे अगर करंट की सप्लाई नहीं होगी तो ट्यूबलाइट बदलते रहिएगा, तार बदलते रहिएगा, करंट ठीक फ्लो लाइफ में जीवन में होगा नहीं। और कुल देवी देवता आपके ट्रांसफार्मर हैं, तो वहाँ से भी सप्लाई ज़रूरी है। उसके बाद में बात बात करेंगे महिलाएं क्या कर सकती हैं उसके बारे में बात करेंगे, और एक डेढ़ दो मिनट की है तो उसके बारे में बात करेंगे। तो प्लीज़ इसको आप करें, तर्पण को आप इस Pitru paksha में आप ज़रूर करें, ऐसा आपसे निवेदन है। ये वीडियो सभी लोगों को जिनको लगता है पितृदोष है, जो नहीं करते उनको फॉरवर्ड करें। और कोई आपके अगर प्रश्न हो आप कमेंट में पूछें, मैं कोशिश करूंगा आप सब सनातनियों से के उत्तर अपनी क्षमता और ज्ञान के अनुसार दे सकूं, और ताकि आप तर्पण करके अपने जीवन को और अपने पितरों को बेहतर बना सकें। एक आखिरी बात आपसे कह रहा हूं, कोई भी तर्पण, कोई भी श्राद्ध, कोई भी जो निमित्त पितरों के कर रहे हैं, वो किसी स्वार्थ बस ना करें कि ये करने से मेरा ये ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं, इस इस भाव से आपको नहीं करना चाहिए और जीवन में उल्टे आएंगे आपको। आपको केवल इस भाव से करना है कि मुझे, चूंकि मेरे अगर पितृ नहीं होते, पूर्वज नहीं होते तो मैं कैसे होता, मेरा फर्ज है, मेरा दायित्व है उनके प्रति ये करना। और अगर कोई छोटा चला गया तो उसके लिए भी दायित्व है कि आप हैं, जीवित हैं तो आप कर सकते हैं, तो आप करिए। आप सबका जीवन शुभ हो। धन्यवाद।